अब इस टूल की बात करते हैं तो आपको ये टूल किस किस मोबाइल में सपोर्ट करता है। देखिए इसका जो इंटरफेस है वो बिल्कुल Unlock Tool के जैसा बनाया गया है। तो आप Unlock Tool के जैसे देखिए यहाँ पे ओप्पो, इन्फिनिक्स, वीवो, मैं एक बार क्लिक करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये ओप्पो वर्जन लाया गया है, तो आपको कोई पैच फाइल डालने की जरूरत नहीं है, किसी प्रकार का आपको डेट वेट पीछे करने की जरूरत नहीं है।
जिसका क्रैक का यहाँ पे
सीधे जैसे इस टूल को ओपन करेंगे तो इस टूल के फोल्डर में आपको एक मिलेगा बीएमवी वर्जन, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं। और आप इसको डबल टिक करेंगे तो आपको यहाँ पर वो ऑन करने के लिए पूछे एक अविश्वसनीय, मतलब बहुत सारे मॉडल्स ऐसे हैं जो एक पेड टूल में है और जिनका सपोर्ट सिर्फ पेड टूल में है।
और वो पूछेगा।
सबसे वर्ल्ड क्लास टूल पे, हालांकि मैं इसे वर्ल्ड क्लास क्यों बोलूंगा क्योंकि मार्ट भी उसको वर्ल्ड क्लास बोल चुका है। दोस्तों ये जो टूल है आज मैं आपको इसका रिव्यू दे रहा हूं और ये है बीएमबी का टूल है, BMB V35, और ये पूरी तरीके से Free है एक यूजर्स के लिए, आपको इसके लिए कोई
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जरूरत।
तो हमारे यूट्यूब फैमिली कैसे आप सभी लोग। दोस्तों एक वीडियो आपके लिए आज फिर से मैं लेके आया हूं। सबसे पहले अगर आपने Devratn Agrawal के यूट्यूब चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं कर रहा तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि यार इतने सारे वीडियो है ना लिस्ट में, और अ-, अभी तक आपने अगर ये वीडियो पर नहीं देखे हैं तो जाके ये वीडियो देख लो, क्योंकि ये किसी भी एक इंस्टीट्यूट का पेड कंटेंट हो सकता है और किसी, अ, छोटे-मोटे इंस्टीट्यूट का तो ये कंटेंट ही नहीं होगा, सच बताऊँ तो। आज वीडियो मेरा किस पर है, तो आज मेरा वीडियो है एक सबसे वर्ल्ड क्लास टूल पे। हालांकि मैं इसे वर्ल्ड क्लास क्यों बोलूँगा क्योंकि मार्ट भी उसको वर्ल्ड क्लास बोल चुका है। दोस्तों ये जो टूल है आज मैं आपको इसका रिव्यू दे रहा हूं और ये है बीएमबी का टूल है, BMB V35, और ये पूरी तरीके से Free है एक यूजर्स के लिए, आपको इसके लिए कोई पैसा देने की ज़रूरत नहीं है। दोस्तों ये टूल एक रिव्यू होगा, आप मुझे कमेंट पे बताएंगे, मैं आपको एक सोर्स दे रहा हूं, जैसे मैंने पता किया तो मेरा फ़र्ज है आप लोगों को जानकारी जुटा के देना, डेली कुछ ना कुछ आपको नया बताना और डेली कुछ ना कुछ नया सिखाना। तो ये जो टूल है दोस्तों, इस टूल के थ्रू मैं आपको आज जानकारी देना चाहता हूं कि आप घर बैठे आप इस टूल के थ्रू अपने फ़ोनों को अनलॉक कर सकते हैं, अपने फ़ोनों को जो भी हम जैसे एफआरपी या हमें बैकअप लेना है तो सारी चीज़ें इस टूल के माध्यम से भी की जा सकती हैं। और भी बहुत सारी इसमें जो, अ, ऑप्शंस हैं वो सारे Free दिए हुए हैं। और ये जो डेवलपर इसकी टीम है, इस टीम का नाम है हाई थाई। सो बेसिकली ये हाई थाई एक डेवलपर टीम का एक टूल है जो कम्प्लीटली Free है, सारे इसके फीचर्स Free हैं, अभी इसको पेड नहीं किया गया है। मुझे लगता है कि भविष्य में हो सकता है ये भी पेड हो जाए, क्योंकि जिस तरह से मैंने इसके फीचर्स देखे हैं दोस्तों, और वो एक, अ, अविश्वसनीय मतलब बहुत सारे मॉडल्स ऐसे हैं जो एक पेड टूल में है और जिनका सपोर्ट सिर्फ पेड टूल में है। तो आइए चलते हैं और देखते हैं कि इस टूल में क्या खासियत है और आप इस टूल को यूज़ करें क्योंकि Free है, और यूज़ करके बताएं कि इस टूल से आपको फ़ायदा हो रहा है या नहीं हो रहा है और क्या मुझे इसका अपडेट वीडियो बनाना चाहिए या नहीं चाहिए। सो प्लीज़ मुझे कमेंट जरूर करके बताइएगा। अभी तो चलिए दोस्तों आइए सबसे पहले बात करते हैं इस टूल को डाउनलोड करने के लिए। आ, मैं नीचे इसकी कोई भी लिंक फाइल नहीं दूंगा। क्या रीज़न है दोस्तों इस, इसकी लिंक फाइल देने का, मैं आपको बताता हूँ। ये देखिए, सो बेसिकली इसकी लिंक फाइल इसलिए मैं नहीं दूंगा क्योंकि कल को वो लिंक फाइल ओपन नहीं हुई तो आप मुझे ही दोषी करेंगे, आप करेंगे कि सर Devratn Agrawal ने एक फेक वीडियो बनाया, अब ये तो डाउनलोड ही नहीं हो रहा है। इसलिए मैं आपको सोर्स बता देता हूँ कि आपको ये डाउनलोड कहाँ से करना है, क्योंकि मैं, क्योंकि ये टूल मैंने बनाया नहीं है और मैं तो सिर्फ आपको एक रिव्यू दे रहा हूँ। सो आपको करना है क्या दोस्तों, आपको है ना सिर्फ गूगल पे जाकर ये लिखना है B M B V thirty five. आप नोटिस करो गूगल पे जाके आपको लिखना है B M B V thirty five और आपको यहाँ पे बहुत सारी वेबसाइट मिल जाएंगी और जिसमें आप मेरे हिसाब से किसी भी वेबसाइट में जाके इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप B M B V thirty five में जाके सॉफ्टवेयर गुरु हो गए, यहाँ पर बहुत सारे हो गए, आई, आई ए एस टीम हो गई यहाँ पर, तो ये सारे यहाँ से बाईपास। जैसे मान लीजिए इस, इस वेबसाइट में जाकर मैं अगर डाउनलोड करने के दिखाऊं तो ये टूल आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। देखिए बी एम बी टूल, और यहाँ पर आप देखेंगे तो B M B tool V thirty five, और इस तरीके से देखिए ये मेगा की लिंक ओपन हो गई है। सो आप इस टूल को आप डाउनलोड कर लेना, लगभग आपके 900 या 1000 एम बी का ये टूल आपको मिलेगा। तो जब आप ये टूल डाउनलोड कर लेंगे तो ये टूल डाउनलोड करने के बाद में आपको इसमें यहाँ पर आपको आर फाइल देखने को मिलेगी। सबसे पहले आप अपनी जो सिस्टम होता है वहाँ पर जाके एंटीवायरस को ऑफ कर दीजिएगा। दूसरी बात, इस आर फाइल को ओपन कीजिएगा, उसके बाद में जो आपके एंटीवायरस को ऑफ करने के बाद, क्योंकि दोस्तों ये टूल्स, क्योंकि दोस्तों आपके सिस्टम का एंटीवायरस इसको एक एंटीवायरस समझेगा और इस टूल की फाइलों को डिलीट करेगा, इसलिए आप उसको डिसेबल करके इस टूल को चलाइएगा। और ये क्रैक वर्जन नहीं है, ये Free टूल है, क्योंकि कोई पेड वर्जन नहीं था जिसका क्रैक वर्जन लाया गया है, तो आपको कोई पैच फाइल डालने की ज़रूरत नहीं है, किसी प्रकार का आपको डेट वेट पीछे करने की ज़रूरत नहीं है। सीधे जैसे इस टूल को ओपन करेंगे तो इस टूल के फोल्डर में आपको एक मिलेगा बी एम वी वर्जन, जैसे आप यहाँ पे देख रहे हैं, और आप इसको डबल टिक करेंगे तो आपको यहाँ पर वो ऑन करने के लिए पूछेगा, तो आप यहाँ पे नोटिस कीजिएगा। तो जैसे ही आप इसको यहाँ पर ऑन करेंगे, मैं दिखाता हूँ, ये देखिए, तो एक यहाँ पर विंडो बन के आएगी, बैकअप I M E I या नो, तो आप यस दबाओ या नो दबाओ, कुछ भी दबाओ, ये टूल आपका ओपन हो जाएगा। जैसे कि मैंने बताया, इस टूल के डाउनलोड लिंक मैं नहीं दूंगा। मेरा वीडियो आप लोगों को नॉलेज देना है, एक रास्ता दिखाना है, एक सोर्स दिखाना है।
आपको चलना खुद पड़ेगा। और आप मुझे प्लीज़ बताइएगा, मैं भी ये टूल यूज़ करूंगा, मैं अपनी सॉफ्टवेयर टीम को ये टूल दूंगा ताकि वो मेरी टीम जो है सॉफ्टवेयर की, जो दुर्गेश सर हैं और जो उनकी टीम है वो इस टूल पे काम करे और इसे रिजल्ट निकाले। और अगर रिजल्ट बेटर होंगे तो मैं इस पर आगे एक वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। और दोस्तों आप भी मुझे कमेंट करके बताइए किन किन ने ये टूल यूज़ किया है, क्या ये टूल वाकई में फ़ायदेमंद है। बट कमेंट वही कीजिएगा जिन्होंने, जिनको सॉफ्टवेयर करते आए, जिनको सॉफ्टवेयर करते नहीं आता, अगर वो ये टूल यूज़ कर रहे हैं। दोस्तों क्या होता है, सॉफ्टवेयर नहीं आने पर हमारे ड्राइवर का कनेक्ट ना करना, अरे अलग अलग टाइप के पोर्ट बनाने का हमें नॉलेज ना होना, तो ये हम टूल पे डाल देते हैं। ये हम अपने पर नहीं डालेंगे, सिस्टम पे नहीं डालेंगे, सारी चीज़ हम टूल पे डाल देते हैं। खैर तो दोस्तों यहाँ पे हम बात करेंगे, आप इस टूल को यहाँ इस लिंक से भी परचेस कर सकते हैं। सो आप देखिए यहाँ पर एक B I B I E D, तो यहाँ पर mobile dot web dot app slash करके यहाँ पर लिंक है, इसको क्लिक आप अपने गूगल में लिख कर इससे आप टूल डाउनलोड कर सकते हैं। टूल का नाम है B M B V thirty five. अब बात करेंगे ये किन किन मोबाइलों को सपोर्ट करता है, या जब भी हम टूल को ओपन करते हैं तो सबसे पहले हमें क्या यूआई दिखता है। इसका यूआई काफ़ी यूज़र फ्रेंडली है, जैसे जैसे यूआई मतलब जैसे यूज़र इंटरफेस, तो जिसको हम कहेंगे, आप नोटिस करो तो यहाँ पे सपोर्ट दिखाई देगा, जिसमें दिखाई देगा सपोर्ट brom मिनिमल न्यू 22, यहाँ पर Oppo factory reset unlock same है, MDM update security patch, तो बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिलेंगी। यहाँ पे तीन चीज़ आपको देखने को मिलेगा, एक आपको यहाँ पर डेट मिलेगी, एक टाइमिंग मिलेगा जो कि करंट टाइमिंग में है। जैसे कि मैंने बताया ये सर्वर पर चलता है, इसको ऑनलाइन ऑफलाइन की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये टूल बेसिकली एक Free है। यहाँ पर ऐसा कुछ भी नहीं है कि इसमें कोई आपको पहले एक आईडी यूज़र डालना पड़ेगा तब जाके इसको आपको ओपन करना पड़ेगा, तो ये डायरेक्ट क्लिक पर खुल जाता है। दूसरी बात यहाँ पे हम नोटिस कीजिए कि ये हर तरह के विंडो को सपोर्ट करेगा, कोई भी ओएस, बट वो उसका जो आर्किटेक्चर होना चाहिए वो 64 बिट पर होना चाहिए। सो, अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आपको दो चीज़ दिखाई दे रही है, आप नोटिस कीजिए यूएसबी और कॉम। तो जैसे ही आप कोई पोर्ट बनाते हैं तो यहाँ पे यूएसबी में दिखाई देगा, और जैसी जिस कॉम में, जिस कनेक्शन में ये कनेक्ट होगा तो वो आपको यहाँ दिखाई देगा, ठीक है। अब इस टूल की बात करते हैं तो आपको ये टूल किस किस मोबाइल में सपोर्ट करता है। देखिए इसका जो इंटरफेस है वो बिल्कुल unlock tool के जैसा बनाया गया है। तो आप unlock tool के जैसे देखिए यहाँ पे ओप्पो, इन्फिनिक्स, वीवो, मैं एक बार क्लिक करके दिखाता हूँ। ये देखिए ये ओप्पो का, यहाँ पे आपको ओप्पो के मॉडल मिल जाएंगे, ये इन्फिनिक्स के, और ये वो भी लेटेस्ट, ऐसा नहीं कि पुराने। वीवो के देखो यहाँ पर, और एम आई के देखो, तो देखिए यहाँ पर बिल्कुल लेटेस्ट आपको मॉडल मिलेंगे जो अभी मार्केट में रनिंग है। आप देखिए हुआवे, आप देखिए सैमसंग, सैमसंग में आपको बहुत सारी चीज़ें अलग दी हुई हैं, मॉडल वाइज नहीं है, तो यहाँ पे कुछ टैब दिए हुए हैं जिसको मैं अभी एक्सप्लेन करता हूँ। qualcomm में देखिए तो qualcomm में आप देखिए qualcomm अनलॉक को जैसे टिक करूंगा तो एक नया टूल ओपन हो जाएगा, जैसे स्टार्ट प्रोग्राम करके मैं यहाँ पर ओपन करूंगा तो qualcomm के लिए उन्होंने एक अलग ही सेटअप अपना पूरा बना के रखा हुआ है। आप नोटिस कीजिए ये qualcomm के लिए पूरा एक अलग ही ओपन हो गया है। तो क्या ठीक है, अभी मैं मीडियाटेक में जाऊँ तो नोटिस कीजिए ये मीडियाटेक है और फ्लैश रोम पे जाऊँगा तो यहाँ पे देखिए फ्लैश रोम यहाँ पे आ गए हैं, जैसे पार्टीशन, ये स्कैटर फाइल, ये सारी चीज़ें हैं, मतलब फ्लैशिंग करने के लिए, मैनेज करने के लिए यहाँ पर आप डायरेक्ट मैनेज पे टिक करेंगे तो आपका डिवाइस मैनेजर ओपन हो, ओपन हो जाएगा। और यूएसबी डिस्क क्या है, तो ये आपके इसके ड्राइवर्स होते हैं मेरे ख्याल से। जैसे आप इसको आ, क्लिक करेंगे तो ये आपके ड्राइवर को इंस्टॉल करेगा। जैसे आप देख रहे हैं कुछ इंस्टॉल कर रहा है यहाँ पर, प्रिपेयरिंग टू इंस्टॉल। सो ये टूल एक बिल्कुल Free है और ये आप लोगों के लिए है और ये नॉलेज भी आप लोगों के लिए है। इस नॉलेज के लिए, टूल के लिए यार एक लाइक और एक कमेंट तो बनता है और इस टूल को यूज़ करो। और मैं ज़रूर चाहूँगा कि जो भी हार्डवेयर करते हैं वो सॉफ्टवेयर पर ज़रूर उतरो, क्योंकि अगर आप सॉफ्टवेयर पे काम नहीं करेंगे, अगर आप यूएफआई और इन सब पे काम नहीं करेंगे तो आप डेड फ़ोन को बना नहीं सकते हैं। So thirty two bit version of U S B can not be supported, तो ठीक है, सो अब इसको हम इग्नोर करेंगे। सो आइए थोड़े से फीचर समझ लेते हैं। मैं बहुत सारे फीचर्स तो समझाऊंगा नहीं क्योंकि ये वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ऑलमोस्ट अभी भी वीडियो लंबा हो चुका है। सो, दोस्तों जैसे कि नॉर्मल नॉर्मल जो आप सॉफ्टवेयर करते हैं, देखिए टूल कोई सा भी हो जाए, यूआई कैसे बदल जाए, पर फीचर जो उसके फीचर्स होते हैं या जो कनेक्ट पोर्ट, जो कनेक्टिंग होती है वो कभी नहीं बदलती है। बस आपको सॉफ्टवेयर अगर आता है, अगर आपने सॉफ्टवेयर किसी भी एक टूल में सीखा है ना, तो वही सारी चीज़ें आपके सारे टूलों में काम में आती हैं। सो, जैसे फॉर एग्जांपल ओप्पो में आप तीन, यहाँ पर किसी भी टूल में आप तीन तरह के काम कर सकते हैं, या बात करें टीम डिपार्टमेंट या टीम डिवीज़न, सो जैसे आप सिक्योरिटी पे उस पर काम कर सकते हैं, आप अनलॉक सिम पे काम कर सकते हैं, यहाँ पे bootloader पे काम कर सकते हैं, जैसे रीस्टोर आईएमईआई को रीस्टोर करना, bootloader को लॉक अनलॉक करना, फ्लैश करना, या फिर हम बात करें अनलॉक सिम के लिए यहाँ पर कुछ मॉडल्स दिए हुए हैं जिसके आप आ, सिम को अनलॉक कर सकते हैं, सिक्योरिटी रीड इंफॉर्मेशन कर सकते हैं, फैक्ट्री आप रिसेट कर सकते हैं, डेमो वगैरह आप यहाँ पे कर सकते हैं और अलग-अलग फ़ोन का यहाँ पर आप कर सकते हैं। उसके अलावा इन्फिनिक्स, तो आप वीवो, अब वीवो पर देखिए, क्योंकि वीवो में जो भी सिक्योरिटी पैच अभी मीडियाटेक ने तगड़ा मारा है, जो brom पोर्ट के लिए इस मीडियाटेक के अंदर आप क्या-क्या कर पा रहे हैं, जैसे एमडीएम हो गया, वीवो के एमडीएम अनलॉक हो गए, या रिपेयर आईएमईआई हो गए, अनलॉक bootloader, तो ये सारी चीज़ें इन्होंने यहाँ पर भी दी हुई है। अगर मैं बात करूंगा एमआई के अंदर, तो एमआई में अगर मैं जाऊं तो यहाँ पर बहुत सारे फ़ोन दिए हुए हैं, जिसमें आप देखिए एमआई में मीडियाटेक का यहाँ पर पोर्ट दिया हुआ है और यहाँ पे साइड लोड बाईपास में आप इतने सारे फ़ोनों पर आप इसका जो मीडियाटेक का mi account है वो बाईपास कर सकते हैं। और ये जो पर्टिकुलर फ़ोन है इसको आप बाईपास कर सकते हैं side side load bypass mode पे जाकर, राइट। मीडियाटेक की अगर हम बात करेंगे तो हम रीड इंफॉर्मेशन कर सकते हैं, F R P, F R P reset कर सकते हैं, रिपेयर I M E I हो गया, अनलॉक bootloader हो गया, सेव फॉर्मेट हो गया, राइट प्रोटेक्शन फाइल हो गई है। सेम ऐसा ही अगर हम बात करेंगे सैमसंग में, तो सैमसंग में भी आपको यहाँ पर बहुत सारे आ, पैटर्न देखने को मिलेंगे आपके फ़ोन को रिपेयर करने के लिए। जैसे सबसे इंपॉर्टेंट और जो मैं बिल्कुल बोलूँगा, जो आप ना ही करें तो ज़्यादा अच्छा है, बट यहाँ पर सैमसंग मीडियाटेक है, मीडियाटेक से अगर सैमसंग की मीडियाटेक की एफआरपी है तो उसको रिसेट करने के लिए यहाँ पर आपको एक पोर्ट दिया हुआ है, पैटर्न दिया हुआ है, जिसमें आप देख सकते हैं कि आप इसको सिर्फ फ़ोन को कनेक्ट करना पड़ेगा कंसर्न मोड के साथ में। आप नोटिस कीजिए सैमसंग I M E repair MediaTek के लिए यहाँ पर दिया हुआ है। नोटिस कीजिए, अभी मैं इसको बंद करूँगा फ़िलहाल। ओके, तो ये टूल ही बंद हो गया है पूरा, कोई दिक्कत नहीं। मैं टूल को फिर से खोलूँगा। तो टूल को खोलने के लिए मुझे इसको डबल टिक करना पड़ेगा, यस करना पड़ेगा, और यस करने के बाद इसमें एक ऑप्शन और आएगा, ये देखिए, और इसमें कहीं पे भी एक जगह टिक करूँगा तो ये मेरा टूल ओपन हो जाएगा। तो सैमसंग में मैं जैसे एक्सप्लेन कर रहा था, आप नोटिस करो यहाँ पर सैमसंग का एम डी एम, इसका टेस्ट पॉइंट, एम डी एम को अनलॉक करने के लिए टेस्ट पॉइंट दिया हुआ है। तो यहाँ पे कुछ M D M remove test point यहाँ पे दिए हुए हैं, तो ये भी आप इस टूल के माध्यम से आप देख सकते हैं, और ये भी, तो ये भी आप इस टूल के माध्यम से यहाँ पर कर सकते हैं। और, और अगर मैं सैमसंग में बात करूँ तो यहाँ पर आपको ये सारे सपोर्ट यहाँ पे देखने को मिलेंगे। अब बात करते हैं क्वालकॉम में। तो दोस्तों क्वालकॉम में जब आते हैं, जैसे कि मैंने बोला कि क्वालकॉम का एक अपना ही एक यूआई उन्होंने बनाया हुआ है और जो इस तरह का दिखाई देता है। अगर मैं आपको खोल दूँ, ये देखिए ये क्वालकॉम का है, तो जिसमें आप नोटिस करो कि आप बैकअप के जी I M I custom loader, आप इस फाइलों का बैकअप ले सकते हैं। कस्टम मतलब आप नोटिस करोगे जिसमें सेव फॉर्मेट एम बी एन, तो ये बेसिकली आपको एम बी एन फाइल बस सेलेक्ट करनी है यहाँ से, जिससे हम ये सारे काम कर सकते हैं अगर आपके चिप क्वालकॉम की है तो। आप बात करेंगे शाओमी क्वालकॉम, हम शाओमी के जो क्वालकॉम चिप है, शाओमी के अंदर आने वाली क्वालकॉम चिप है, उस पर हम यहाँ पे काम कर सकते हैं। और मॉडल वाइज यहाँ पे दिए हुए हैं, जिसपे यू एफ एस आप देख सकते हैं, M I five, M I five S का फॉर्मेटिंग यहाँ पे दिया हुआ है, ओप्पो का क्वालकॉम चिप का दिया हुआ है, फैक्ट्री रिसेट। और दोस्तों ये वर्क करता है, बट अभी आपको देखना है कि वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, क्योंकि एक डेमो टूल है तो आप इसको किसी एक अपने फ़ोन पे इसको यूज़ करके देखें, उसके बाद इसको कस्टमर पे करें। मैं ये नहीं बोलूँगा इसको डायरेक्ट कस्टमर के टूल पे करें, हो सकता है डेड हो जाए, इसलिए एक बार अपने फ़ोन पे कर लें, जो भी आपके पास में दुकानों में पड़े रहते हैं इंस्टा में। और अगर नहीं होते हैं तो उसको एक बार यूज़ ज़रूर करें, क्योंकि डरोगे तो तब कब तक डरोगे, और डरोगे तो फिर क्या करोगे। हाँ, <laughs> एक कितना अच्छा सा एक सीधा सा जवाब है। और वीवो की अगर हम बात करेंगे तो वीवो के भी कुछ मॉडल्स यहाँ पे मिल जाते हैं, और फ्लैश कस्टम क्वालकॉम की यहाँ पे मिल जाती है, कस्टम डॉट एमबीएन फाइल निकाल के आप कस्टम फ्लैश भी यहाँ पर कर सकते हैं। और फंक्शन अनलॉक की बात करेंगे तो ये दिया हुआ है और ये फ्लैशिंग के लिए यहाँ पे दिया हुआ है। सो दोस्तों ये जो टूल है इसको आप पूरा यूज़ कीजिए और यूज़ करके मुझे कमेंट पे बताइए कि क्या वाकई में ये जो टूल है ये आपके काम का है या नहीं है, और अगर है तो कितना है, और क्या मुझे इसका वाकई में अपडेट देना चाहिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मेरे इस मेहनत और इस आपके दिए गए फ्री के अपडेट के एक लाइक और एक कमेंट तो बनता है। Thank you very much.
टूल के फीचर समझ लीजिए। बैकअप को भी सपोर्ट दे रहा है ना, मतलब पुराने स्टूडेंट को भी बुला रहा है, सपोर्ट दे रहा है। लास्ट डे क्या करके गए आप?
लास्ट डे हम लोगों ने डबल डेकर सीपीयू को मतलब जो है निकाले और उसके बाद रिबॉल भी किए, उसको लगाए भी।
क्लीनिंग प्रोसेस पूरा लास्ट डेट आपने क्या किया?
पूरा पूरा।
Sir dual decker
dual decker CPU आपने रिबॉलिंग और रिबॉलिंग किया, निकाला, क्लीन किया, वो मैटर समझ में आई आपको?
बिल्कुल सर।
सीपीयू भी किया। लास्ट डे क्या करके गए?
लास्ट डबल डेकर किया है।
डबल से लास्ट डे क्या करके गए?
सर डबल डेकर किए लास्ट में।
डुअल डेकर किया ना आपने। लास्ट डे क्या किया?
डबल
डबल डेकर सीपीयू करके गए। चाहता हूँ आखिरी दिन आपने क्या किया?
Sir double decker
double decker CPU.
कैसे रिबॉल करके लगाना है, क्लीनिंग प्रोसेस,
ये सारी चीज की ये आपने किया, सारे स्टूडेंट ने की?
सब स्टूडेंट
सब स्टूडेंट ने। आज आपने क्या किया आज के दिन बताओ?
सर डबल डेकर किया मैंने, ओपनिंग, क्लीनिंग और रिबॉलिंग।
बहुत अच्छे किया आपने। पहले आप पूरी क्लास में पहले थे जिसने सबसे पहले डन किया।
बिल्कुल।
आज आपने क्या किया आज के दिन में बताइए?
सर आज हमने डबल डेकर किया सर।
डबल डेकर किया आपने। आप मेरे साथ दिन है आज आपने क्या करवाया?
सीपीयू डबल डेकर जो होता है उसको निकाल के रिवॉल्व करके वापस
पूरी क्लीनिंग प्रोसेस करवाई आप। मेरे साथ ने क्या किया आज के दिन?
Sir dual decker.
Dual decker CPU आपने क्या क्या किया उसमें बताइए?
सर डुअल डेकर निकाल के फिर लगाए।
मतलब उसका रैम क्लीन करके और उसका सीपीयू वो किस स्टेंसिल से किया आपने?
यूनिवर्सल से।
यूनिवर्सल प्रैक्टिकल करने मिलता है कि नहीं मिलता?
यस सर, बिल्कुल मिलता है।
आज आपने क्या किया करो?
Dual decker CPU.
Dual decker CPU किया यहाँ पर, या आपने खुद किया खुद से?
यस सर, खुद किया।
आपने क्या किया आज के दिन का बताओ?
आज मैं आज double decker
double decker CPU कर रहे हैं आप, और वो भी किससे किया आपने? यूनिवर्सल स्टेंसिल से।
Yes sir, universal.
ऐसा कुछ आपने आज आखिरी दिन क्या किया? आज आखिरी
सर आज आखिरी दिन था सर, हम सब ने ना dual decker CPU sir RAM और सीपीयू उतार के दोबारा लगाया है सर सभी बच्चों ने।
सीपीयू उतार दिया था।
आज आपने क्या किया? आज डुअल सीपीयू किस कौन सी तारीख को आए थे?
सर ड्यूअल सीपीयू। सर हम 25 पर।
कौन क्या किया आज के दिन बताइए बस।
सर हमने ड्यूल डेकर किया सर।
डुअल डेकर किया आपने। मेरे साथ में
इंडिया का सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट।